और मध्यबरदेश के चतरपूर में बागेशवर वाले बाबा का दर्बार सजा है, हजारों लोगों की भीर मौझूद हैं, आने का सिलसिला भी यहां पर जारी हैं लोगों का, आज से अगले दो दिन तक बाबा का दिव्वे दर्बार सजने वाला है यहां भक्त हाजरी लगाएंगे और उनका पर्चा बनेगा भक्तों की भीड ठंड में भी जमकर डटी हुई है और भारत को हिंदू राष्ट बनाने में बाबा के सुर में सुर मिलाकर बोल रही है भीड जब बढ़ी तो इंतजामों की हवा निकलने लगी लेकिन बाबा के आ राष्ट बढ़ाओ रैसा है तो आप अपने पौधों को एक करोड़ फ्रिडम एप के जो गराहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं लेकिन इस आस्था के सैलाब को आप क्या कहेंगे एक बज़े हैं जैसे ही इंडिया टीवी की टीम यहाँ पर पहुंची उस द्रश्ट को दिखाने के लिए कि शद्धा कितनी ऊपर होती है तमाम उन चीजों से चाहे वो ठंड हो या यह आप देख सकते खुले आस्मान के बागेश्वर धाम में एक बार फिर से भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने के गूच सुनाई पड़ी साथी बाबा बागेश्वर धिरेंद्र टुशर शास्री ने एक बार फिर हिंदू राष्ट्र विरोधियों को चेतावनी दे दी है क्या तुम्हारी समस्या निप्टवाने की गारंटी हमारी हिंदू राष्ट बनाने की गारंटी तुम्हारी जंजार खतम भूत भगवाने की गारंटी हमारी हिंदू राष्ट बनाने की जिन्दा भूत है उनको बाहरत से भगाने की जिम्मेबारी तुम्हारी अब संकतों की ठटरी और सनातन बिरोधियों की भी ठटरी है हां हम रुकने बाले नहीं है बहुत रोकने का प्रयास किया घेरा गया आरोप लगाए गए अभी तो और आरोप लगाएंगे क्योंकि उनको बहुत मिर्ची लग रही है ला यह वाला बाबा थोड़ा दूसरे प्रकार का निक 13 से 19 फरवरी तक बागेश और धाम में धार्मिक आयोजन हो रहा है बड़ा आयोजन है लेहाज़ा तयारी भी बड़ी है हजारों की संख्या में दूर दूर से लोग दरबार में पहुंच रहे हैं लोगों की भीड इतनी है कि सारे इंतुजाम धरे के धरे रहे रहे गए है कोई सुवधा नहीं है कोई सुवधा नहीं है कि यूपी से घडोई से हर्दूी से जी मैं छपरा से हूँ बिहार से जी अधी है तो आप यहीं प्रसाओ का है जे अधी है कोई कोई साधनी बिग दूर है अब जरा रेलवे स्टेशन नहीं, बलके रेलवे ट्रेक का नजारा भी देख लीजे रेलवे पट्रियों पर लोगों की भीड को देखका लगता है कि इन्हें अपनी जान की परवाह नहीं ऐसा ही नजारा सडकों का भी है, सडकों पर भी जाम लगा है आपको ये दिखाई दे रही हजारों लोगों की भीड माग मेले की नहीं है ये है उस धार्मिक दर्बार की जिसमें शामिल होने के लिए देश दुनिया के तमाम लोग आए हैं गाओ जो बागेश्वर धाम है उसके पास का ये एक रेलवे स्टेशन है गुलिया दे करके जहाँ पर चेन पुलिंग करके ये गाड़ी रोकी गई है हजारों की भीड आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है और अभी पूरी तरीके से अगर आपको मैं दिखाऊंगा तो रोल्ड आपको यहाँ पर जाम दिखाई देगा पूरी तरीके से रोल्ड जाम है प्रसाशन और पुलिस की व्यवस्ता यहाँ होनी चाहिए थी यह आप चारों तरफ अगर रोल देखेंगे तो ये जाम लगा हुआ है गढ़ा बागेश और धाम से करीब चार किलोमेटर दूर दुलिया गंज रेलवे स्टेशन से हर दिन साथ ट्रेने गुजरती है उनमें से यहाँ पर किवल तीन ट्रेनों का स्टॉपेज है बाकी चार ट्रेन को चेन पुलिंग करके रुका जा रहा है इंतिजाम ना होने से लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है बावजुदिस के बागेश और धाम जाने में उनके उत्साह में कोई कमी नहीं है और नहीं इंतिजामों में कमी से कोई शिकायत है लेकिन जित्ते भी बाबा के विरोधी है वो तो कहते हैं कि वह जादू तोना अन्विश्वाज करके अब अपने अपनी आस्ता के चलते हैं पर हो या लेकि धंड बहुत है बाहर कोरा भी है फ्रीडम एप से सीख कर आपने पौध शाला की शुरुवात की है क्या अगर ऐसा है तो आप अपने पौधों को एक करोड़ फ्रीडम एप के जो गराहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं हर गुजरते दिन के साथ बाबा के दरबार में लोगों की भीड़ बढ़ती जा रही है और नारों जैकारों के पीच बहरत को हिंदू राष्टर बनाने की मांग तेज हो रही है लगातार दिन किशन शास्त्री बोलते हैं कि जब 13 से लेके 19 तारीक तक ये तमाम जो भक्त हैं और देश भर में जो लाखो करोड़ भक्त हैं जब वो ईश्वर से प्राथना करेंगे हिंदू राष्टर के लिए तो वो हिंदू राष्टर क्यों नहीं बनेगा इनी नारों के बीच पे ये तमाम भीड यहां पर रोज रात को समझा जा सकता है 19 तारीक तक इसी तरीके से लेटेगी और उन्हें विश्वास है कि दीरेंट किशन शास्त्री हो सकता है रात में आए या सुबें आएं और जब आएंगे तो उनकी आस्था का ये जो सहलाब हैं उसे और मजबूत करेंगे कैमरा परसेंट प्रदीपत्रवेदी के साथ अनुराग अमिताब इंडिया टीवी गाओ घडा शतरपुर से